आएए जाने की एक आदर्स पती और पत्नी के रिस्ते में क्या गुन होने चाहिए आदर्स पती पत्नी के गुन गुन नमबर एक आदर्स पती पत्नी के गुन एक दूसरे का शमान करे सम्मान किसे नहीं पसंद होता है जब पती-पत्नी के रिस्तों की बात हो तो ये सम्मान एक दूसरे के लिए और ज़्यादा होना चाहिए आपका पार्टनर चाहे रुपए पढ़ाई लिखाई गुनिया फिर नोकड़ी में भले आप से कम हो उसके बाद भी आप उनकी अच्छी बातों के लिए उनका सम्मान करिए आप एक दूसरे के लाइफ पार्टनर है यही काफी है इसलिए एक आदर्स पती-पत्नी के रिष्टों में एक दूसरे के लिए सम्मान होना चाहिए गुन नम्बर टू आदर्स पती पत्नी के गुन पार्टनर से करे प्रेम पती पत्नी के रिष्टों में सबसे जरूरी होता है कि एक दूसरे को प्यार करना आप अपने पार्टनर के बाहडी रंगरूप को द्यान ना देते हुए उसकी आंत्रिक सुन्दर्ता से प्रेम करे जब आप अपने पार्टनर को बिना किसी स्वार्थ के प्यार करेंगे तेभी आपका रिष्टा एक आदर्स रिष्टा बनेगा आदर्स नम्बर टृ पती पत्नी के गुन पार्टनर की एक छाओं को दे महत्व पती पत्नी को चाहिए कि वो एक दूसरे की एक छाओं की हमेशा कद्र करें अगर आप कोई भी काम करने जा रहे हैं तो अपने पार्टनर की रजामंदे जरूर ले पती पत्नी के रिस्तों में सब्ड का होना बहुत जरूरी है आदर्स नम्बर चार पती पत्नी के गुन गलतियों को नदर अंदाज करें गलति चाहे कितनी भी बड़ी क्यों ना हो कठिन परिस्तिती में भी आप अपने पार्टनर को दोशना दे कर उसके साथ खड़े होते हैं तो आप एक आदस पार्टनर हैं उस समय खुद को रख कर देखे यदि वो गलति आप से होती तो आप क्या करते अपने पार्टनर से क्या अपेक्छा रखते पार्टनर की गलति को माफ करके उसे सुधारने की पहल करे आदर्स नमबर पाँच पती पत्नी के गुन एक दूसरे की मदद आदर्स पती पत्नी के रिष्टे में आदर अपनापन और सहयोग की भावना होनी चाहिए अपने पार्टनर के सवभाव का सम्मान करे पती पत्नी अपनी एक्छाओं को एक दूसरे पर ना थोपते हुए बढ़ावडी का दरजा देते हो तो आप एक आदर्स लाइफ पार्टनर हैं सचे लाइफ पार्टनर वही होते हैं जो एक दूसरे के कामों में शहयोग करें सारे काम को एक दूसरे पर ना डाले जी हाँ दोस्तों आप सब को अगर ये गुंदोस अच्छा लगा हो और आप में हैं तो आप एक आदर्स पत्ति-पत्नी है प्लीज अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को एक सस्क्राइब जरूर कीजिए सस्क्राइब करने से हमारे होशले बढ़ते हैं और हमें और भी वीडियो बनाने की इक्छा करती है